सफलता की शुरुआत हमेशा असफलता से होती है। Hello friends, good morning, welcome back to another video. कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, अपने स्टडी को मज़े में कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज संडे का दिन है और अभी मॉर्निंग के बज रहे हैं तीन। तो फ्रेंड्स, मैं लास्ट नाइट अलार्म लगा करके सोई थी सुबह तीन बजे का। तो जैसे ही अलार्म बजा तो मैं उठ चुकी हूँ। उठने के साथ ही मैं बेडशीट वगैरह सही कर दूँगी और उसके बाद मैं बैठूँगी अपने स्टडी को कंटिन्यू करने के लिए। तो फ्रेंड, जब भी हम जहाँ पर भी हम स्टडी करने बैठें तो उस एरिया को हमेशा क्लीन करके बैठें या फिर ऐसा एरिया अपने स्टडी के लिए चूज़ करें जो एकदम से क्लीन हो, क्योंकि हमारा स्टडी करने में तभी मन अच्छा लगता है जब हमारे वहाँ का इन्वायरमेंट अच्छा हो, साफ़ हो, स्वच्छ हो। क्योंकि आप लोग एक चीज़ को ना एक्सपीरियंस खुद से करेंगे, जब हम बिल्कुल साफ़ सुथरी जगह पर होते हैं तो उस जगह हमें बहुत ज़्यादा पॉजिटिव वाइब्स आती है और हम बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक फील करते हैं और पॉजिटिव फील करते हैं। इसी के साथ फ्रेंड्स, वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आप लोगों से बोला था, सफलता की शुरुआत हमेशा असफलता से होती है। तो फ्रेंड्स, इस वर्ल्ड में जो भी लोग हैं जो अपने मुकाम पर पहुँचे हैं तो वो कभी ना कभी फेल ज़रूर हुए होंगे अपनी लाइफ में, उसके बाद ही वो उस मंजिल तक मतलब पहुँचे हैं। तो फ्रेंड्स, मायने ये नहीं रखता कि हम फेल हुए हैं या नहीं, मायने ये रखता है कि हम फेल हुए हैं, जो भी असफल हुए हैं तो उससे हमने क्या सीखा है। क्योंकि हमारे जो महान वैज्ञानिक थे थॉर्नडाइक, और जो लोग टीचिंग aspirant हैं वो थॉर्नडाइक को बहुत अच्छे से जानते होंगे। तो थॉर्नडाइक ने कहा है, प्रयास एवं त्रुटि का नियम दिया है। तो यानी कि जब भी कोई इंसान कर मतलब सक्सेस पाता है तो वो पहले प्रयास करता है, उसमें त्रुटि भी उसे मिलती है, उसके बाद वो सफल होता है। तो वही चीज़ है फ्रेंड्स। तो आज मैं आप लोगों से बताऊंगी कि मैंने इन पाँच सालों में क्या-क्या गलतियां की हैं जिसके वजह से मुझे जॉब नहीं मिली है या फिर अभी तक मैं जॉब नहीं ले पाई हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने सेवनटीन बैच से डीएलएड किया है, प्लस उसके बाद आप लोग को पता ही है कि वैकेंसी नहीं आई। उसके बाद टेट हुआ, सी सी टेट हुआ, तो मेरा टेट भी फर्स्ट अटैम्प्ट में क्वालिफाइड हो गया था, सी टेट भी क्वालिफाइड हो गया था। फिर बारी आई super tet की, जो कि super tet नहीं आया था उसके बाद। तो हम पहले तो वेट करते रहे कि शायद super tet आए, super tet आए, लेकिन super tet में आराम से दो से तीन साल निकल गए, लेकिन super tet नहीं आया। उसके बाद आया के वी एस, तो मैंने के वी एस, के वी एस में फ़िलअप किया था फॉर्म को। उसके बाद मैंने के वी एस में क्या मिस्टेक की थी जिसके वजह से मेरा सिलेक्शन वहाँ रुक गया, आज मैं आप लोगों से बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, क्या हुआ था कि के वी एस का जब एग्ज़ाम आने वाला था तो मैंने सिलेबस वाइज उसका जो थ्योरी थी, थ्योरी पे मैंने ज़्यादा ध्यान दिया बजाय प्रैक्टिस के। तो फ्रेंड्स, ये गलती हमें बिल्कुल भी नहीं करनी होती है कि थ्योरी लिखे जाओ, लिखे जाओ, लिखे जाओ और प्रैक्टिस आप बिल्कुल मत करो। जितना मतलब कि थ्योरी इम्पोर्टेंट है उससे ज़्यादा प्रैक्टिस सेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
मैं आप लोगों से ये कहूँगी कि जब भी आप कोई भी एग्ज़ाम देना हो तब आप प्रैक्टिस ज़रूर से करिएगा, प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो फ्रेंड्स इसी के साथ मेरा मॉर्निंग का जो फर्स्ट स्लॉट था वो आराम से तीन घंटे का हुआ। उसके बाद अभी छः बजे हैं तो छः बजे जो मैंने नाइट को बादाम भिगो करके रखे थे तो दो बादाम बादाम मैंने ले लिए, दो बादाम मम्मी के लिए छोड़ दिए हैं। अब इन्हें छील करके मैं पहले खा लूँगी। और टूथब्रश वगैरह और जो बेसिक काम रहते हैं वो मैंने किए। उसके बाद मैंने चाय वगैरह पी। अभी सात बजे का टाइम हो रहा है और अब मैं आ गई हूँ किचन में। और किचन का जो बेसिकली वही डेली रूटीन का जो काम रहता है वो कर लेती हूँ। तो आज राजमा बनाने हैं, राजमा बॉईल किए थे तो राजमा के साथ साथ मैंने आलू भी बॉईल कर लिए थे। तो मैं यहाँ पर आलू को फ्राई कर ले रही हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आप लोगों का एक कमेंट पर बात कर लेती हूँ। एक सिस्टर ने पूछा था मेरे से कि आप मैथ कहाँ से पढ़ती हैं, मैथ कहाँ से करती हैं। तो देखिए मैं सिलेबस वाइज बोला जाए, जो बोला जाए थ्योरी या फिर फार्मूले जो बेसिक हैं उनको करना, तो मैं वो सारी चीज़ें मेरी हो चुकी हैं बेसिकली। अब मेन चीज़ है प्रैक्टिस, तो प्रैक्टिस मैं किसी भी यूट्यूब चैनल से कर लेती हूँ। वैसे ज़्यादातर मैं जो करती हूँ वो रोज़गार विद अंकित करके जो यूट्यूब चैनल है वहाँ से कर लेती हूँ, या फिर टारगेट विद आलोक करके जो यूट्यूब चैनल है वहाँ से भी कर लेती हूँ। तो ये तो मैथ की प्रैक्टिस है, आप किसी भी यूट्यूब चैनल से कर सकते हैं, क्योंकि मायने रखता है कि आप कितने क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस, वो चीज़ मायने रखता है, आप कहीं से भी कर लें। हाँ, जब आपको बेसिक को जब आपको क्लियर करना होता है तो वो चीज़ डिपेंड करता है कि आपको किस टीचर से ज़्यादा अच्छे से आपको समझ में आ रहा है, किस टीचर को आप ज़्यादा अच्छे से अंडरस्टैंड कर पा रहे हैं, उस टीचर से आप सारे के सारे फार्मूले जो बेसिक फार्मूले हैं उनको समझ लीजिए और उनके मतलब कि जो मेथड है उस चीज़ को समझ लीजिए, उसे नोट डाउन कर लीजिए। उसके बाद आप प्रैक्टिस है किसी भी बुक से, यूट्यूब चैनल से, गूगल से क्वेश्चंस निकाल के कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स उसी के बाद अभी चल रहे हैं घर के काम। जल्दी से फटाफट से बर्तन भी साफ़ कर देते हैं। एक साइड में सब्जी भी बना दी है मैंने, आलू भी फ्राई कर दिए हैं और घर के सारे काम मैंने कंप्लीट कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स देखो घर के काम करने हमें ही होते हैं, बस ये है चाहे उन कामों को हम रो रो करके धीरे धीरे काम करें और चाहे उन्हीं कामों की थोड़ी सी स्पीड बढ़ा करके थोड़ी सी जल्दी काम कर लें, बस ये चीज़ है। तो मुझे पता होता है कि मुझे काम करने हैं तो मैं अपने आप को टाइम देती हूँ कि मुझे दो घंटे में किचन के सारे काम ख़त्म करने हैं, it means ख़त्म करने हैं। और फ्रेंड जब भी मैं किचन में काम करती हूँ तो हमेशा वॉच को देख करके मैं जाती हूँ, टाइम को देख करके, और दो घंटा हमेशा वॉच भी मैं पास में ही रखती हूँ क्योंकि हमारी ओपन किचन है तो वॉच वहाँ लगी हुई है। मैं घड़ी देख देख करके काम करती हूँ और अपनी स्पीड को उसी तरीके से बढ़ाती जाती हूँ। इसी के साथ फ्रेंड्स मैं जब भी अपने किचन में काम करती हूँ तो एक साइड फ़ोन लगा लेती हूँ, उसमें करंट अफेयर हुआ या फिर न्यूज़ हुई, इस तरीके की मैं वीडियो चालू कर देती हूँ। या फिर कभी-कभी ऐसा होता है कि मॉर्निंग में मैंने कोई याद करने वाला टॉपिक पढ़ा होता है तो उसको मैं रिकॉल करती रहती हूँ चीज़ों को। जहाँ तक चीज़ें मुझे याद आती रहती हैं वहाँ तक ठीक होता है, और जो चीज़ मुझे समझ में नहीं आती, मतलब मुझे रिकॉल नहीं होती है, मैं अटक रही होती हूँ, तो उसके बाद जैसे ही मेरे किचन के काम कंप्लीट होते हैं फिर उसके बाद जब मैं स्टडी करने बैठती हूँ तो सबसे पहले मैं उन चीज़ों को मैं पढ़ती हूँ जहाँ मैं भूली थी और जो चीज़ मुझे रिकॉल नहीं हो रही थी, नहीं याद आ रही थी उस चीज़ को। इसी के साथ फ्रेंड्स ग्यारह बजे तक मैं घर के सभी कामों से फ्री हो चुकी थी। फिर उसके बाद सेकंड स्लॉट मैंने अपना कंटिन्यू किया। सेकंड स्लॉट में आज मैं बाल विकास को रिवीजन की, जो भी मैंने पुराने नोट्स बने हुए थे उसको। और फिर उसके बाद फ्रेंड्स दो घंटे का मेरा स्लॉट हुआ था। फिर मैंने लंच किया। उसके बाद अभी बैठ गई हूँ दो बजे से, मेरा आज का थर्ड स्लॉट है स्टडी का, और अभी बैठी हूँ दोबारा से स्टडी को कंटिन्यू करने के लिए। और अभी मैं मैथ की प्रैक्टिस कर रही हूँ। और मैथ का प्रैक्टिस वाला जो सेशन होता है वो आराम से मेरा दो से तीन घंटे का जाता ही जाता है, क्योंकि जब भी मतलब एक घंटे की क्लास होती है, लेकिन आप क्वेश्चन करेंगे, सॉल्व करेंगे तो उन चीज़ों में टाइम लगेगा। और मैथ की जब भी मैं प्रैक्टिस करती हूँ तो मैं कोई भी यूट्यूब चैनल होता है मैं उससे वीडियो निकाल लेती हूँ, उसके बाद में क्वेश्चन आता है, उसके बाद मैं वीडियो को पॉज कर देती हूँ, फिर मैं खुद से भी क्वेश्चन को सॉल्व करती हूँ, उसके बाद वीडियो से मैं मेथड देख लेती हूँ और साथ ही साथ मैं क्वेश्चन का आंसर मैच कर लेती हूँ कि सही आया है या नहीं। सही होता है तो वीडियो को निकाल देती हूँ और सही नहीं आता है तो उससे मैं उसका सॉल्यूशन देख लेती हूँ। इस तरीके से मेरी प्रैक्टिस की सॉरी मैथ की प्रैक्टिस चल रही है। इसी के साथ फ्रेंड्स आज छोटा सा वीडियो है और आप लोगों से हम्बल रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि वीडियो को लाइक कर देना और अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank.